Excel me dosto ये dynamic interactive sale performance dashboard maine banaya है जो fully automatic है और इसको बनाना तो इतना आसान है ना, एक बार वीडियो देखने से ही आपको समझ में आ जाएगा। इसका डेमो आप देखिए, यहाँ पे कैलेंडर है, डेज आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, मंथ आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, प्रोडक्ट आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, टोटल सेल यहाँ पे दिखाई देगी, यूनिट सोल्ड यहाँ पे दिखाई देंगी, यहाँ पे पेमेंट मोड कैश ऑनलाइन कैसे कैसे कितनी कितनी पेमेंट हुई वो आपको यहाँ पे दिखेगा, सेल बाय प्रोडक्ट यहाँ पे दिखेगी, यहाँ पे लास्ट 28 डेज में सेल्स की जो परफॉर्मेंस है वो आपको दिखाई देगी। कहीं भी आप कर्जर रखिए वहीं पे वैल्यू आपको दिख जाएगी। ये देखिए यहाँ पे प्रीवियस 28 डेज की सेल की जो परफॉर्मेंस है वो आपको दिखाई देगी, टॉप प्रोडक्ट, टॉप सेलर सब कुछ यहाँ पे दिखाई देगा। आप यहाँ से देखिए डेज इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक अपडेट होंगी। तो ये कमाल का जो dashboard है ये अगर आपको सीखना है तो ये वीडियो दोस्तों पूरा देखना पड़ेगा और इस वीडियो को आप पहले ही लाइक कर दोगे मुझे उम्मीद है, क्योंकि इस तरह के वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो फटाफट वीडियो करते हैं शुरू। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो ये है दोस्तों मेरे पास बहुत सारा डेटा। सबसे पहले तो आपको डेटा अच्छे से समझना होगा, तभी आप बोरिंग डेटा को एक स्मार्ट dashboard में शो कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए डेटा किस तरह का है, order ID, order date, customer ID, customer name, seller, product, price, quantity, amount, payment mode, ये डेटा है। और यहाँ पे टोटल रिकॉर्ड कितने हैं मैं आपको दिखा देता हूँ, एक हज़ार सैंतीस टोटल रिकॉर्ड यहाँ पे हैं, ठीक है। अब डेटा में हमें कुछ सेटिंग करनी होगी पहले dashboard बनाने से पहले, क्योंकि हम लास्ट 28 डेज, प्रीवियस 28 डेज का डाटा dashboard में शो करेंगे, साथ ही कैलेंडर भी हम dashboard में शो करेंगे। तो हमें यहाँ पे दो तीन हेल्पर कॉलम लेके थोड़ा सा काम कर लेना है पहले। कैसे देखिए, यहाँ पे ऑर्डर डेट जो लिखी है ना, यहाँ पे डे मंथ ईयर इकट्ठा है। हमें क्या करना है, हमें यहाँ से डे अलग निकालना है और जो मंथ है वो टेक्स्ट में अलग निकालना है। मान लीजिए मतलब जैन फेब इस तरह से, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे दो हेल्पर कॉलम इंसर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने हेडिंग डाल दी डे और यहाँ पे मैंने हेडिंग डाल दी मंथ, ठीक है। यहाँ पे हम लगाएंगे फॉर्मूला इक्वल डे, सिंपल सा फॉर्मूला है। ब्रैकेट ओपन करके यहाँ पे ये डेट दे देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे डे निकल के आ जाएगा। अभी यहाँ पे ये पूरी डेट आपको दिखाई दे रही है, इसका कारण मैं आपको बताऊंगा। पहले इसको ऑटोफिल कर देते हैं नीचे तक, ये पूरी रेंज सेलेक्ट है। होम पे आप जाओगे ना तो यहाँ पे देखिए डेट का फॉर्मेट लगा हुआ है, आप यहाँ से इसको जनरल कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए ये जो डेट है, यहाँ पे अभी one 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 date है, तो यहाँ पे देखिए वन जो डे था निकल के यहाँ पे आ गया, यहाँ पे डे टू हो गया तो यहाँ पे टू आ गया, यहाँ पे नीचे थ्री हो गया तो थ्री आ गया। तो हमने यहाँ पे डे अलग निकाल लिया है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे हम मंथ निकालेंगे, मंथ के लिए हम लगाएंगे टेक्स्ट का formula equal text bracket open. यहाँ पे सबसे पहले वैल्यू, वैल्यू हम देंगे ये वाली, कॉमा लगा के इसमें से क्या निकालना है, डबल कोट्स में हम टाइप कर देंगे एम एम एम, तीन बार एम टाइप करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट में मंथ नेम आ जाएंगे जे ए एन जैन, इस तरह से। अगर चार बार एम टाइप करूंगा तो पूरा जनवरी लिखा जाएगा, तो मुझे पूरा नहीं चाहिए, शॉर्ट में चाहिए। डबल कोट्स क्लोज करेंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए अप्रैल मंथ था वो निकल के आ गया है। इसको डबल क्लिक करके नीचे जो है फिल कर देंगे। इतना काम हमें यहाँ पे करना था। इसके बाद लास्ट 28 डेज और प्रीवियस 28 डेज के लिए हमें दो कॉलम लास्ट में ऐड कर लेने हैं। यहाँ पे मैंने एक हेडिंग डाल दी लास्ट 28 डेज, ठीक है, और यहाँ पे एक हेडिंग डाल दी लास्ट, प्रीवियस, प्रीवियस 28 डेज। अब इनमें हम लगाएंगे फॉर्मूला, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मूला क्या होगा, ऊपर आप देखिए यहाँ फॉर्मूला बार में, और इसको हम थोड़ा सा, मैंने सेल पे क्लिक कर लिया इस पे, ठीक है। फॉर्मूला बार में आप देखना फॉर्मूला क्या हम लगाएंगे, और हम यहाँ पे आ गए इधर, यहाँ पे फॉर्मूला हम लगाएंगे equal A N D, and का फॉर्मूला। दो कंडीशन हमें एक साथ देनी है। एंड का फॉर्मूला ब्रैकेट ओपन। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि हमारी जो ये डेट है, ऑर्डर डेट है, ये ज़्यादा है या बराबर है किसके, टुडे माइनस ट्वेंटी एट, ब्रैकेट बंद। इस टुडे माइनस ट्वेंटी एट को ब्रैकेट में बंद कर देंगे, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हो। तो हमने यहाँ पे क्या लॉजिक लगाया कि अगर ये जो डेट है ये आज से 28 डेज पहले की जो, जो डेट थी उससे ज़्यादा है या उसके बराबर है, कॉमा लगाएंगे। सेकंड कंडीशन क्या लगाएंगे कि अगर ये जो डेट है ये कम है आज की डेट से, आज की डेट से, बस ये है फॉर्मूला। यहाँ पे दो कंडीशन हमने लगाई हैं कि अगर ये जो डेट है ये आज से 28 दिन पहले की जो डेट थी उसके बराबर है या उससे ज़्यादा है, और आज की जो डेट है करंट डेट उससे कम है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ट्रू फॉल्स आ जाएगा। ये फॉल्स आ गया क्योंकि यहाँ पे अप्रैल की जो डेट है लिखी हुई है और अभी चल रहा है सितंबर। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो फॉर्मूला नीचे कॉपी हो गया है। प्रीवियस 28 डेज़ के लिए भी फॉर्मूला हम यहाँ पे लगा देते हैं। फिर मैं एक साथ आपको दिखाऊंगा कि ये दोनों काम कैसे करेंगे। तो मैंने इस सेल पे कर लिया क्लिक, ऊपर आप देखिए फॉर्मूला बार में, और इसको हम थोड़ा सा इधर कर लेते हैं ताकि हम डेट को आसानी से सिलेक्ट कर पाएँ। तो यहाँ पे आप देखिए फॉर्मूला मैं क्या लगाऊंगा, equal A N D and formula वही होगा, बस कंडीशन थोड़ी सी चेंज करनी है। पहली कंडीशन यहाँ पे क्या होगी कि अगर ये जो डेट है ये ग्रेटर देन है, बराबर है किसके, टुडे माइनस फिफ्टी सिक्स ब्रैकेट बंद, कॉमा लगा देंगे यहाँ पे। सेकंड कंडीशन क्या देंगे कि अगर ये जो डेट है ये लेस देन है किसके, आज से 28 दिन पहले की जो डेट थी उसके, ठीक है, ये कंडीशन यहाँ पे होगी। दोनों कंडीशन समझ में आ गई होंगी। पहली कंडीशन क्या कहती है कि अगर ये जो डेट है ये ज़्यादा है या बराबर है आज से छप्पन दिन पहले जो डेट थी उसके। दूसरी कंडीशन क्या कह रही है कि ये जो डेट है ये अगर कम है आज से 28 दिन पहले की जो, जो डेट थी उसके, तो यहाँ पे प्रीवियस 28 डेज सेलेक्ट हो जाएंगे, है ना। बस एंटर प्रेस कर देना। यहाँ पे ट्रू फॉल्स में रिजल्ट आएगा। अभी फॉल्स आ रहा है क्योंकि ये अप्रैल का महीना है, तो यहाँ पे फॉल्स आएगा क्योंकि अभी सितंबर चल रहा है, ठीक है। अब देखिए ये काम कैसे करेंगे। सबसे नीचे हम जाते हैं लेटेस्ट डेट्स के आसपास, तो यहाँ पे हम चले गए, ये देखिए, ठीक है, 12 सितंबर, और आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 12 सितंबर ही है। तो यहाँ पे देखिए ट्रू आ रहा है, यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। ये लास्ट 28 डेज का जो कॉलम है यहाँ पे ट्रू आ रहा है और ये प्रीवियस 28 डेज का यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। तो यहाँ पे ट्रू कब तक आएगा, जब तक इस डेट से 28 दिन पहले की जो डेट है यहाँ पे लिखी होंगी। तो ये देखिए ट्रू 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 और ऊपर तक जाओगे यहाँ पे ट्रू आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ट्रू आ रहा है, कहाँ तक, यहाँ तक। तो आप देखिए यहाँ पे डेट है सोलह अगस्त, ठीक है, सोलह अगस्त। तो आप कैलकुलेट कर सकते हो लास्ट अट्ठाईस दिन ये ले रहा है नहीं ले रहा है। इसके बाद ये देखिए, ये तो लास्ट अट्ठाईस दिन का जो हेल्पर कॉलम था यहाँ पे ट्रू आ रहा है, और यहाँ पे देखिए जो प्रीवियस ट्वेंटी एट डेज का डाटा था, कॉलम था, हेल्पर कॉलम, यहाँ पे ट्रू यहाँ से स्टार्ट हुआ है और ये कब तक जाएगा, ये प्रीवियस ट्वेंटी एट डेज की जो डेट्स हैं वो कवर होंगी वहाँ तक जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये ट्रू आएगा यहाँ पे, और जैसे ही ये प्रीवियस ट्वेंटी एट डेज खत्म होंगे तो यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। तो ये काम हमें यहाँ पे करना था। अब एक काम कर लीजिए, कंट्रोल ए से पूरा डाटा कर लीजिए सिलेक्ट, होम टैब पे जाइए और यहाँ से ऑल बॉर्डर लगा दीजिए। कंट्रोल टी प्रेस करके इस डाटा को टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिए और डाटा में कहीं भी क्लिक करके टेबल डिज़ाइन पे जाके यहाँ से कोई भी टेबल का डिज़ाइन ले लीजिए। मैंने सिंपल सा ले लिया। अब टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने से ये फ़ायदा होगा, जब आप इस टेबल में ना नीचे नया डाटा ऐड करोगे तो वो dashboard में ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा, ये तो आपको पता होगा। तो इतना काम हमें करना था, डाटा हमारा रेडी, अब यहाँ पे कोई छेड़छाड़ हमें नहीं करनी है। इसके बाद हम जाएंगे dashboard वाली सीट पे। अब dashboard डिज़ाइन करने में बहुत सारा टाइम लगता है दोस्तों। मैंने एक ऐसा तरीका निकाला है जिससे आपका टाइम बच जाएगा, बिल्कुल चुटकियों में काम होगा। कैसे देखिए, आपको जाना है व्यू टैब में और यहाँ से grid lines, headings, formula bar, सभी को हाइड कर दीजिए। ये इस तरह से व्यू आपको दिखेगा। अब आपको जाना है इंसर्ट पे और यहाँ पे एक पिक्चर आपको इंसर्ट करनी है जो कि dashboard का डिज़ाइन है। मैंने पहले से ही बना के सेट कर रखा है ये वाली पिक्चर। ये देखिए, ये, ये dashboard का डिज़ाइन है, ये मैंने पहले से ही बना के सेट कर लिया है। इसको आप डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया इसको डाउनलोड करने का। साथ ही ट्रेनिंग फाइल भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब इसको बनाने में हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ये प्री डिफाइन आपको इमेज मिल जाएगी। यहाँ पे फ्रेम दे रखे हैं, हेडर्स लिखे हुए हैं, कहाँ पे क्या चीज़ आपको इंसर्ट करनी है, तो इससे हमारा बहुत सारा टाइम सेव होगा। अगर आपको ये लगता है कि कोई फ्रेम कम पड़ रहा है तो ये जो पिक्चर है इसको आप खुद भी बना सकते हो। पावर पॉइंट में चले जाना और वहाँ पे इस तरह से शेप ले लेके इनको ड्रॉ करके अपना जो डिज़ाइन है dashboard का वो सेट कर लेना। कोई भी फ्रेम आपको लगता है कम है तो उसको ज़्यादा या कम करना है वो आप कर लेना, एडजस्ट कर लेना। तो ये आप बना लेना, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग मुझे सही लगा तो मैंने इतने फ्रेम इतने साइज़ के बना रखे हैं। अब यहाँ पे हमारा इतना काम रेडी है। अब एक काम करते हैं, control shift F one press कीजिए कीबोर्ड से, Excel फुल स्क्रीन पे आपको दिखाई देगा। dashboard देखने का मजा तो फुल स्क्रीन पे ही है दोस्तों। अब इस तरह से ये दिखेगा। अब इसका साइज़ जो है वो आप सेट कर लीजिए कि कितना बड़ा dashboard आपको यहाँ पे देखना है, दिखाना है, फुल स्क्रीन पे करना है तो इसको आप फुल स्क्रीन पे भी कर सकते हो। तो मैं इसको इतना रखूँगा, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट एफ वन प्रेस करके मैंने फुल स्क्रीन से एग्जिट कर दिया है। अब हम यहाँ पे जो है बाकी चीज़ें इंसर्ट करेंगे, तो सीधे हम जाएंगे डाटा पे और हम इंसर्ट करेंगे Pivot table. डाटा में कहीं भी क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से डाटा करेंगे सिलेक्ट, इंसर्ट पे जाएंगे और यहाँ पे इंसर्ट करेंगे Pivot table. नई सीट पे हम Pivot table इंसर्ट करेंगे, ओके करेंगे तो यहाँ पे एक नई सीट ऐड हो गई है। यहाँ पे हमारी होंगी सारी पिवट टेबल्स, ठीक है। पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे दिखाएंगे टोटल सेल और यूनिट सोल्ड, ठीक है। अमाउंट का टोटल यहाँ पे दिखाना है और यूनिट सोल्ड का टोटल यहाँ पे हमें दिखाना है। तो इसके लिए हम करेंगे क्या, Pivot table वाली सीट पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, अमाउंट पे टिक लगा देंगे तो टोटल अमाउंट ये निकल के आ गया है, ये आ गया, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है ये Pivot table में है, इसको हम शेप में डायरेक्ट सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पे हम लगाएंगे इक्वल का साइन और इसको Pivot table से बाहर निकाल लेंगे। ये वैल्यू आ गई है। इस Pivot table को कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी, थोड़ा नीचे जाके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल वी, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ हम अमाउंट से टिक हटा के क्वांटिटी पे टिक लगा देंगे तो यहाँ पे टोटल क्वांटिटी निकल के आ गई। सेम हम यहाँ पे करेंगे, इक्वल का साइन लगा के इस वैल्यू को Pivot table से बाहर निकाल लेंगे, ये वैल्यू यहाँ पे बाहर आ गई है, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे हम जाएंगे dashboard पे और इंसर्ट पे जाके एक शेप यहाँ पे हम इंसर्ट कर लेंगे, शेप इंसर्ट कर लेंगे, एक रेक्टेंगल शेप ये मैंने ले ली, इसको मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे हमें ज़रूरत है फार्मूला बार की, तो फार्मूला बार पे मैंने टिक लगा दिया और शेप पे क्लिक किया, फॉर्मूला बार में क्लिक किया, इक्वल का साइन लगाया और Pivot table वाली सीट पे हम जाएंगे और यहाँ पे अमाउंट को सिलेक्ट कर देंगे इस सेल को, बस एंटर प्रेस कर देंगे तो ये जो अमाउंट था ये शेप में आ गया है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इस शेप की कॉपी करेंगे, यहाँ से इसको पकड़ के कंट्रोल दबा के रखा और इसको पकड़ के उठा के यहाँ पे रख दिया है। इस पे क्लिक करेंगे और इस पे हम दोबारा से फॉर्मूला लगा देंगे, इक्वल का साइन और Pivot table वाली सीट पे जाके यहाँ पे क्वांटिटी वाला सेल हम कर देंगे सिलेक्ट, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे क्वांटिटी आ गई है। दोनों को कर लेंगे सिलेक्ट, होम टैब पे जाके फॉन्ट साइज थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे इस तरह से, ये कर लिया और इसका जो कलर है वो थोड़ा सा हम ये वाला कर लेंगे और सेव फॉर्मेट पे जाएंगे, सेव फिल पे जाके नो फिल कर देंगे, सेव आउटलाइन पे जाके नो आउटलाइन। तो यहाँ पे देखिए ये काम हो गया है। ठीक है, बाकी इनको थोड़ा बहुत आप एडजस्ट कर लेना जैसे भी आपको ये रखने हैं, यहाँ पे क्लिक करके और इसको इधर रख देना। अब ये देखिए ये जो टोटल सेल है यहाँ पे थाउजेंड सेपरेटर नहीं आ रहा है, तो आपको एक काम करना है, आपको Pivot table वाली सीट पे जाना है, इस सेल पे क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, करेंसी पे क्लिक करेंगे, यहाँ से करेंसी का सिंबल ले लेंगे, रुपये का सिंबल, डेसिमल हम यहाँ से हटा देंगे। ठीक है, बस ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरह से करेंसी साथ में, करेंसी का जो सिंबल है रुपये का सिंबल वो साथ में आ रहा है। और यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल पे जाएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, नंबर पे जाएंगे, डेसिमल हम यहाँ से कर देंगे जीरो, थाउजेंड सेपरेटर पे टिक लगा देंगे, ओके कर देंगे तो यहाँ पे थाउजेंड सेपरेटर लग जाएगा। dashboard वाली सीट पे जाके आप देखोगे तो यहाँ पे वैल्यूज़ उसी तरह से आपको दिखाई देंगी। अब यहाँ पे पेमेंट मोड के लिए हमें इंसर्ट करना है चार्ट, तो हम जाएंगे Pivot table वाली सीट पे और यहाँ से किसी भी एक Pivot table को कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी। नीचे आपको पिवट टेबल्स पेस्ट नहीं करनी है, यहाँ पे तो एक ही सेल था इसलिए मैंने नीचे पेस्ट कर दी है, आप side by side pivot tables को बनाना। ठीक है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल वी से इस Pivot table को पेस्ट कर लिया। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, फील्ड की जो लिस्ट है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, क्वांटिटी से मैंने टिक हटा दिया। पेमेंट मोड के लिए हमें चार्ट बनाना है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पेमेंट मोड पे टिक लगा देंगे। हमारे पास दो पेमेंट मोड हैं, कैश और ऑनलाइन। अब यहाँ पे आप कैसे पेमेंट मोड में वैल्यूज़ देखना चाहते हो, यहाँ पे अगर आप ये चाहते हो, मैंने क्वांटिटी पे टिक लगाया, अगर आप ये चाहते हो कि कैश में कितनी क्वांटिटी सेल हुई, ऑनलाइन में कितनी क्वांटिटी सेल हुई, तो आप क्वांटिटी इस तरह से देख सकते हो। अगर आप यहाँ पे अमाउंट देखना चाहते हो कि कैश में कितना अमाउंट आया, ऑनलाइन से कितना आया, तो अमाउंट पे टिक लगा दीजिए, तो अमाउंट यहाँ पे आपको दिखाई देगा। चॉइस आपकी, आपको क्या दिखाना है, तो मैंने यहाँ पे दिखाना है क्वांटिटी। ठीक है, कैश में कितनी क्वांटिटी सेल की और ऑनलाइन से कितनी क्वांटिटी सेल की।
इसमें क्लिक करके रखेंगे, Pivot table एनालाइज का ऊपर टैब आएगा, यहाँ पे हम जाएंगे, लास्ट में एक ऑप्शन है पिवट चार्ट का, ये रहा, ठीक है। आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद इसके लिए हम एक चार्ट बनाएंगे, तो पाई चार्ट पे आपको जाना है और यहाँ पे ये वाला चार्ट आपको इंसर्ट कर लेना है, ठीक है, डोनट चार्ट ओके कर देना है तो चार्ट इंसर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे चार्ट के डिज़ाइन मिल जाएंगे आपको, यहाँ पे क्लिक करना है, ये चार्ट के कुछ डिज़ाइन है तो ये वाला डिज़ाइन आपको ले लेना है, ठीक है। ये ले लिया डिज़ाइन, इसको कर देंगे डिलीट, राइट क्लिक करके डिलीट, और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, hide all field button on chart, इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको इस शेप पे क्लिक करना है, यहाँ पे आउटलाइन पे क्लिक करना है, ऊपर फॉर्मेट का एक टैब आपको दिखाई देगा, इस पे जाना है और यहाँ पे से फिल पे जाना है और नो फिल कर देना है, नो फिल कर देना है, ठीक है। अब इस चार्ट को थोड़ा सा छोटा आप कर लीजिए इस तरह से, इसको कॉपी करना है, कंट्रोल सी कट कर लीजिए, कंट्रोल एक्स, ठीक है, यहाँ से इसको कट कर लीजिए, लाइन पे क्लिक करना है, कंट्रोल एक्स, और इसको dashboard पे जाके पेस्ट कीजिए, कंट्रोल वी, ठीक है। यहाँ पे ये चार्ट आ रहा है, ये रहा, इसकी लाइन पे क्लिक करो और इसको उठा के ऊपर रखो, इसको उठा के यहाँ पे रखो इस तरह से, ठीक है। ये जो लीजेंड्स हैं इनकी जो विड्थ है थोड़ी सी ज़्यादा कर लीजिए और इनको पकड़ के ऊपर रखिए यहाँ पे, और विड्थ थोड़ी सी और ज़्यादा कर लीजिए, ये इस तरह से एक ही लाइन में आ जाएंगे। राइट क्लिक करेंगे, इनके ऊपर फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ फॉन्ट का साइज़ आप सेट कर देना ट्वेल्व, ठीक है, ओके कर देना। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरह से आपको दिखाई देंगे। आप इनकी जो शेप है इसमें हल्का सा कलर फिल है, इसको हटा सकते हो। कैसे, यहाँ पे क्लिक कर लेना है, इनके ऊपर लाइन पे क्लिक कर लेना है, फॉर्मेट पे जाना है, सेव फिल पे जाना है, नो फिल पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे ये सही लग रहा है, चार्ट आपका बन गया। यहाँ पे परसेंटेज दिख रही है, कैश का कौन सा कलर है, ऑनलाइन का कौन सा कलर है, ये आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सेल बाई प्रोडक्ट हमें देखना है, तो फिर से हम जाएंगे Pivot table वाली सीट पे और किसी भी एक Pivot table को कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी, यहाँ पे करेंगे पेस्ट, कंट्रोल वी। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, पहले तो फील्ड की जो लिस्ट है उसको आप शो कर लीजिए। Pivot table एनालाइज टैब पे आपको जाना है और यहाँ शो का ऑप्शन है और यहाँ पे फील्ड लिस्ट ये रहा ऑप्शन, क्लिक कर दीजिए, फील्ड की जो लिस्ट है वो आपको शो हो जाएगी। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, अमाउंट से टिक हटा देना है। हमें यहाँ पे प्रोडक्ट की जो सेल है वो दिखानी है, तो प्रोडक्ट पे टिक लगाइए आप और यहाँ पे क्वांटिटी पे टिक लगा दीजिए। तो यहाँ पे डिटेल आ गई है कौन से प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी सेल हुई है। बस इसमें क्लिक करके रखना है। Pivot table एनालाइज टैब पे जाना और यहाँ पिवट चार्ट आपको मिल जाएगा, इस पे जाना है और यहाँ पे आपको इंसर्ट करना है बार चार्ट, ये रहा।
ये पहला सिंपल सा बार चार्ट आप ले लीजिए, ये चार्ट इस तरह का होगा, ठीक है। बस ओके कर दीजिए, चार्ट यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इन फील्ड बटन्स को हाइड कर देना है यहाँ पे क्लिक करके। राइट, टोटल को कर देना है डिलीट और इसको भी कर देना है डिलीट, और ये जो लाइनिंग है इनको आप कर दीजिए डिलीट, कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करके। यहाँ से इनको भी कर दीजिए डिलीट, राइट क्लिक डिलीट, ठीक है। चार्ट का साइज़ थोड़ा सा कम कर लीजिए, इसको कंट्रोल एक्स करके कट कर लीजिए, dashboard पे जाके पेस्ट कर दीजिए, कंट्रोल we, ये चार्ट यहाँ पे आ गया, इसको उठा के यहाँ पे रखिए, यहाँ से इसको क्लोज़ कर दीजिए और चार्ट को उठा के यहाँ पे हम रख देंगे इस तरह से। हाइट थोड़ी सी एडजस्ट कर लेंगे, विड्थ को हम सेट कर देंगे इस तरह से, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे लाइन पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट पे जाएंगे, सेव फिल पे जाके नो फिल कर देंगे, ठीक है। ये देखिए अब यहाँ पे ट्रांसपेरेंट ये जो है चार्ट बन गया है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे फॉन्ट साइज़ आपको रख देना है 12, ओके कर देना है। तो फॉन्ट साइज़ ज़्यादा हो गया है। यहाँ पे वैल्यूज़ आपको शो करनी है तो किसी भी एक चार्ट की जो ये लाइन है इस पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है और ऐड डेटा लेबल्स पे क्लिक कर देना है। ये डेटा लेबल्स ऐड हो गई हैं। किसी भी एक डेटा लेबल पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर जाना है और यहाँ से फॉन्ट साइज़ आपको थोड़ा सा ज़्यादा कर देना है, 12 कर दिया, साथ ही मैंने इनको बोल्ड भी कर दिया, ओके कर दिया। तो ये देखिए ये वैल्यूज़ आपको यहाँ पे दिखती रहेंगी। ये जो आउटलाइन आ रही है हल्की सी चार्ट की, आपको क्या करना है, ये हटा देनी है, लाइन पे क्लिक करना है, फॉर्मेट पे जाना है और शेप आउटलाइन पे जाके नो आउटलाइन कर देना है, तो ये लाइन भी यहाँ से हट जाएगी। तो ये काम हुआ कंप्लीट। अब यहाँ पे लास्ट 28 डेज़ का डाटा शो करना है, तो फिर से जाएंगे Pivot table वाली सीट पे, किसी भी एक Pivot table को कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी, यहाँ पे कर लेंगे पेस्ट, कंट्रोल we, ठीक है। थोड़ा सा इधर चलेंगे, ये हमारी टेबल है। अब यहाँ पे फिर से हमें फील्ड लिस्ट शो करनी है, तो मैंने फील्ड लिस्ट को शो कर लिया और यहाँ से इनको हटा दिया, ठीक है। इस Pivot table में हमें क्या चाहिए, डेट चाहिए। ऑर्डर डेट पे हम क्लिक करेंगे तो ऑर्डर डेट यहाँ पे ऐड हो गई है। अब ये देखिए मंथ नेम आ रहा है, तो यहाँ से मंथ्स को हटा के हम वापस यहीं पे छोड़ देंगे। अब यहाँ पे डेट आ गई है, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें क्वांटिटी पे टिक लगा देना है, किस डेट को कितनी क्वांटिटी सेल हुई। अब ये आपके ऊपर है कि आपको क्वांटिटी दिखानी है या फिर आपको अमाउंट दिखाना है, ठीक है। तो जो भी दोनों में से आपको दिखाना है वो आप सिलेक्ट कर लेना। मैंने क्वांटिटी सेलेक्ट किया कि किस डेट को कितनी क्वांटिटी हमारी सेल हुई है।
अब यहाँ पे हमें लास्ट 28 डेज़ का डेटा निकालना है, ये तो अप्रैल का डेटा है। तो एक काम करेंगे, हमने यहाँ पे लास्ट 28 डेज़ का एक कॉलम बनाया था, ये रहा, इसको पकड़ेंगे और फिल्टर में छोड़ देंगे। तो यहाँ पे ऊपर फिल्टर ऐड हो गया है। अब इसमें ट्रू फॉल्स दो ऑप्शन मिलेंगे, ट्रू पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे, तो ये देखिए लास्ट 28 डेज़ का जो डेटा है वो निकल के आ गया, 16 अगस्त से लेके 12 सितंबर तक। इस टेबल में कहीं भी क्लिक करके आपको जाना है Pivot table एनालाइज टैब पे, पिवट चार्ट का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर देना है। और यहाँ इसके लिए ना हम यूज़ करेंगे लाइन चार्ट का। लाइन चार्ट, ये सिंपल सा लाइन चार्ट मैंने ले लिया है, ओके कर दिया, चार्ट आ गया। राइट क्लिक करके इन बटन्स को हाइड कर देंगे, यहाँ से इस टोटल को कर देंगे डिलीट, इसको भी कर देंगे डिलीट, इनको भी कर देंगे डिलीट। ठीक है, चार्ट बन गया। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, कंट्रोल एक्स करके यहाँ से इस चार्ट को कट करेंगे, dashboard पे जाके पेस्ट करेंगे कंट्रोल वी। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करके इसको हम ऊपर ले आएंगे, इनको अभी यहाँ से क्लोज कर देंगे और यहाँ पे हम इस चार्ट को रखेंगे इस तरह से। ठीक है, थोड़ी सी सेटिंग कर लेनी है इसकी, और इस तरह से इसकी जो विड्थ है इसको थोड़ा सा ऐसे सेट कर लेंगे। ठीक है, अब इसकी लाइन पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट पे जाएंगे, सेव फिल पे जाएंगे, नो फिल पे क्लिक कर देंगे, सेव आउटलाइन, नो आउटलाइन। तो ये देखिए इस तरह से ये चार्ट यहाँ पे बन के आ गया है। अब हम यहाँ पे प्रीवियस 28 डेज़ के लिए चार्ट लेके आएंगे। तो कैसे लाएंगे, इसके लिए हमें एक काम करेंगे, Pivot table को कॉपी कर लेंगे, किसी भी एक Pivot table को कॉपी कर लो और यहाँ पे पेस्ट कर लो। ठीक है, इसमें क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद Pivot table की जो फील्ड हैं उनको आप शो कर लो। शो पे जाके ये शो कर लिया, यहाँ से सब कुछ हटा दो आप, और यहाँ पे ऑर्डर डेट पे टिक लगाओ, यहाँ पे मंथ भी आ जाएगा साथ में, इसको पकड़ के वापस वहीं छोड़ दो और क्वांटिटी ले लो। ठीक है, सेम वही काम। अब यहाँ पे प्रीवियस 28 डेज़ का कॉलम हमने बनाया था, इसको पकड़ के फिल्टर में छोड़ देंगे, प्रीवियस 28 डेज़ का। यहाँ पे हम लगा देंगे फिल्टर ट्रू, ट्रू पे फिल्टर लगा देंगे, ओके कर देंगे। तो ये देखिए प्रीवियस 28 डेज़ का डेटा निकल के आ गया है। इसमें कहीं क्लिक करके हम जाएंगे Pivot table एनालाइज टैब पे, पिवट चार्ट, यहाँ पे भी वही लाइन चार्ट हम इंसर्ट कर देंगे, ओके कर देंगे, इनको कर देंगे डिलीट, इनको कर देंगे हाइड, इसको भी डिलीट, इसको भी डिलीट। ठीक है, चार्ट का साइज थोड़ा सा कम कम कर लेंगे। चार्ट को कंट्रोल एक्स करके कट करेंगे, dashboard पे जाके पेस्ट करेंगे कंट्रोल we. ठीक है, ये चार्ट आ गया, इसको उठा के यहाँ पे रख लेंगे, इनको क्लोज कर देंगे।
यहाँ पे इसको मैंने रख दिया इस तरह से, ठीक है, और इसकी जो विड्थ है इसको थोड़ा सा सेट कर लिया। फॉर्मेट पे जाएंगे, सेव फिल पे जाके नो फिल कर देंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो है चार्ट प्रीवियस 28 डेज़ का आ गया है। इसकी जो थोड़ी सी हाइट है ये आप ज़्यादा कर लीजिए, इसकी आउटलाइन दिखाई दे रही है तो इसको हम हटा देते हैं। फॉर्मेट पे जाएंगे, शेप आउटलाइन पे जाएंगे, नो आउटलाइन, ठीक है, अब सही है। अब यहाँ पे टॉप सेलर हमें दिखाने हैं। टॉप सेलर कैसे दिखाएंगे देखिए, फिर से क्या करेंगे, फिर से कोई भी Pivot table कॉपी कर लेंगे छोटी सी। तो मैंने क्या किया, इसको कॉपी किया, कंट्रोल सी, और यहाँ पे एक और Pivot table हम इंसर्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम कर लेंगे इंसर्ट कंट्रोल वी। अब इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें दिखाने टॉप सेलर, टॉप सेलर। तो यहाँ से अभी हम टिक हटा देंगे जो भी हमने इसमें सेलेक्ट कर रखा है। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे सेलर पे, क्वांटिटी पे टिक लगा देंगे तो देखिए क्या हुआ, यहाँ पे क्वांटिटी आ गई, कौन से सेलर ने कितनी क्वांटिटी सेल की, ठीक है। अब एक काम करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, सॉर्ट पे जाएंगे और यहाँ इसको सॉर्ट कर देंगे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, कर दिया सॉर्ट। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, फिल्टर पे जाएंगे और यहाँ पे टॉप 10 का ऑप्शन मिल जाएगा, क्लिक करेंगे। यहाँ हम चाहते हैं कि टॉप 3 सेलर हमें दिखाई दें, तो 3 हम टॉप 3 फिल्टर कर लेंगे। 5 चाहिए तो 5, 10, 20 जितना आपको चाहिए लिख लेना, ओके कर देंगे। तो अभी हमारे पास 4 टोटल सेलर हैं, ओके करेंगे तो यहाँ पे टॉप 3 सेलर निकल के आ गए हैं। टेबल में क्लिक करके रखेंगे, जाएंगे Pivot table एनालाइज टैब पे, पिवट चार्ट पे जाएंगे और यहाँ पे इसके लिए हम यूज़ करेंगे बार चार्ट। सिंपल सा बार चार्ट हम ले लेंगे, ओके कर देंगे तो चार्ट आ गया। इन बटन्स को हम कर देंगे हाइड, टोटल को कर देंगे डिलीट, इसको भी कर देंगे डिलीट, और ये जो लाइन है इनको कर देंगे डिलीट, कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करके इनको भी कर देंगे डिलीट। और चार्ट का जो साइज़ है इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, कम कर लेंगे, कंट्रोल एक्स करके चार्ट को कट करेंगे, dashboard पे जाके पेस्ट कर देंगे कंट्रोल we. उठा के चार्ट को यहाँ पे रख लेंगे, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे इसको इस तरह से, ठीक है। और इसकी जो हाइट है वो इस तरह से हम कर लेंगे। फॉर्मेट पे जाएंगे, शेप फिल पे जाएंगे, नो फिल पे क्लिक करेंगे, शेप आउटलाइन पे जाके नो आउटलाइन, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ इसका जो फॉन्ट साइज़ है इसको कर देंगे 12, ओके कर देंगे तो फॉन्ट साइज़ 12 हो गया है। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, और ऐड डेटा लेबल्स पे क्लिक कर देंगे, डेटा लेबल ऐड हो जाएंगे। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे किसी भी एक डेटा लेबल पे और फॉन्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इसका जो फॉन्ट साइज़ है वो भी आप 12 रख लीजिए, इनको बोल्ड कर लेना, बोल्ड ओके। तो ये देखिए, तो ये चार्ट भी आपका यहाँ पे रेडी है। इस वीडियो को आपने पहले ही लाइक कर दिया होगा दोस्तों, मुझे उम्मीद है, और अगर अभी तक नहीं किया है तो इस वीडियो को जम के लाइक शेयर करो, क्योंकि इस तरह के वीडियो बनाने में ना बहुत मेहनत लगती है। अब देखिए लास्ट का जो चार्ट है वो हमें बनाना है टॉप प्रोडक्ट के लिए और हमारा काम ख़त्म। तो जाएंगे Pivot table वाली सीट पे, Pivot table को करेंगे कॉपी, कंट्रोल सी, यहाँ पे एक Pivot table और पेस्ट करेंगे, कंट्रोल वी, ठीक है। टॉप प्रोडक्ट के लिए हमें यहाँ पे बनाना है चार्ट। तो हम करेंगे क्या, अभी इसको कर देंगे ब्लैंक, यहाँ से प्रोडक्ट पे टिक लगाएंगे। प्रोडक्ट कहाँ पे है, प्रोडक्ट ये रहा, प्रोडक्ट पे टिक लगा दिया, प्रोडक्ट आ गई। इसके बाद यहाँ पे हमें शो करनी है क्वांटिटी, ठीक है, क्वांटिटी पे टिक लगा देंगे तो ये देखिए प्रोडक्ट आ गई और उनकी क्वांटिटी आ गई। अब यहाँ पे हमें टॉप थ्री प्रोडक्ट निकालने हैं, तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे पहले काम करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, इनको सॉर्ट कर देंगे और स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, ठीक है। तो ये वैल्यू सॉर्ट हो गई स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और इसको फिल्टर कर देंगे टॉप टेन, यहाँ पे थ्री ले लेंगे, टेन की जगह पे थ्री और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए टॉप थ्री प्रोडक्ट हमारे सामने फिल्टर होके आ गई हैं। अब इसका चार्ट हम बना देंगे, इसमें क्लिक करेंगे, Pivot table एनालाइज पे जाएंगे, पिवट चार्ट पे जाएंगे। इसके लिए भी हम बार चार्ट यहाँ पे इंसर्ट करेंगे, सिंपल सा बार चार्ट और ओके कर देंगे। इनको हाइड कर देंगे, इसको डिलीट, इसको डिलीट, ये जो लाइनिंग है इन पे क्लिक करके कीबोर्ड से इनको कर देंगे डिलीट और इसको भी कर देंगे डिलीट, ठीक है। और चार्ट का जो साइज है इसको थोड़ा सा कम कर लेंगे, कंट्रोल एक्स करके चार्ट को यहाँ से कट करेंगे, dashboard पे जाके पेस्ट कर देंगे कंट्रोल वी। अब इसको उठा के चार्ट के ऊपर हम रख लेंगे, मतलब dashboard का जो डिज़ाइन है उसके ऊपर। इस पर क्लिक रहने देंगे, फॉर्मेट पे जाएंगे, शेप फिल पे जाके नो फिल, शेप आउटलाइन पे जाके नो आउटलाइन, ठीक है। थोड़ा सा इसको फिट कर लेंगे इस तरह से। यहाँ पे हम करेंगे राइट क्लिक, फॉन्ट पे जाएंगे, साइज इसका कर देंगे ट्वेल्व, ओके कर देंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, add data label, data label add हो गई। राइट क्लिक करके फॉन्ट पे जाएंगे, यहाँ से बोल्ड कर लेंगे सिलेक्ट और साइज़ कर देंगे ट्वेल्व, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे काम हो गया, ठीक है ना। अभी ये चार्ट थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, ये चार्ट थोड़ा सा छोटा लग रहा है, तो इन दोनों को आप सेट कर लीजिए, हाइट इनकी जो है बराबर रख लेना। तो ये काम हमारा हो गया है कंप्लीट, dashboard रेडी। बस यहाँ पे हमें स्लाइसर ऐड करनी है। तो स्लाइसर ऐड करने के लिए आपको फिर से जाना होगा Pivot table वाली सीट पे, किसी भी एक Pivot table में क्लिक करो, Pivot table एनालाइज टैब पे जाओ, इंसर्ट स्लाइसर का ऑप्शन मिल जाएगा, क्लिक करो। यहाँ पे हमें क्या करना है, डे, मंथ और प्रोडक्ट, ये तीन स्लाइसर ऐड करने हैं, डे, मंथ और प्रोडक्ट। ओके कर देंगे, तीन स्लाइसर यहाँ पे ऐड हो गई हैं, ठीक है। ये देखिए आपने क्या करना है, तीनों को कंट्रोल दबा के सिलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है, स्लाइसर सेटिंग पे जाना है, यहाँ डिस्प्ले हेडर टिक लगा हुआ है, यहाँ से टिक हटा देना है, ओके कर देना है, ठीक है। तीनों से हेडर हट गया है, कंट्रोल दबा के तीनों को यहाँ से सिलेक्ट कर लो, कंट्रोल एक्स करके यहाँ से कट कर लो और dashboard वाली सीट पे इनको पेस्ट कर लो, कंट्रोल we. ये स्लाइसर आ गई हैं तीनों। पहले हम जो डे वाला स्लाइसर है इसको उठाएंगे और इसको हम रखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे इसको हम, ठीक है। हम्म, यहाँ पे इसका जो साइज़ है इसको थोड़ा सा हम इस तरह से सेट कर लेंगे कि हमारा फ्रेम के अंदर ये फिट आ जाए। स्लाइसर पे जाइए और हाइट जो है इसकी वो कम कर लीजिए आप। ये देखिए यहाँ से हाइट आप कम कर सकते हो, ये जो बटन यहाँ पे दिख रहे हैं आपको इनकी हाइट आप कम कर सकते हो। कॉलम फोर कर लीजिए और यहाँ से हाइट एडजस्ट करके ये जो यहाँ पे बटन दिख रहे हैं इनको आप इसमें फिट कर लीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ से आप हाइट कम कर सकते हो यहाँ से। तो ये हमारा यहाँ पे हो गया कैलेंडर। इसके बाद यहाँ पे मंथ के लिए हमें स्लाइसर यहाँ पे ऐड करना है, तो मंथ वाला स्लाइसर हम उठाएंगे यहाँ से, इसको उठा के यहाँ पे रखेंगे और स्लाइसर टैब पे जाएंगे, कॉलम हम यहाँ पे बना देंगे आ, तीन, ठीक है। तीन कॉलम मैंने बना दिए हैं और इसका साइज़ थोड़ा सा कम कर देंगे। इसके बाद ये भी सेट हो गया। इसके बाद हमें यहाँ पे प्रोडक्ट के लिए स्लाइसर ऐड करना है, तो प्रोडक्ट वाला स्लाइसर उठाएंगे और इसको भी यहाँ पे हम ले आएंगे, यहाँ पे इसको हम रख देंगे इस तरह से और इसकी जो हाइट विड्थ है उसको हम इस तरह से अरेंज कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, स्लाइसर पे जाएंगे, यहाँ से इनकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा कर लेंगे और ये हमारा काम कंप्लीट है, ठीक है। आपको स्लाइसर्स पे डिज़ाइन लगाने तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे जब स्लाइसर पे, किसी भी स्लाइसर पे, तो स्लाइसर पे जाओगे तो यहाँ पे स्लाइसर्स के डिज़ाइन भी दे रखे हैं, आपको जो भी डिज़ाइन लगाना है वो आप लगा सकते हो। अब हम क्या करेंगे, पहले स्लाइसर पे कैलेंडर वाले पे राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे रिपोर्ट कनेक्शंस पे जाएंगे और यहाँ यहाँ पे आपको Pivot table दिखाई देंगे, ये रही, सभी पे टिक लगा देने हैं, सभी पे टिक लगा देना है आपको, ओके कर देना है। इसके बाद आपको सेकंड स्लाइसर जो ये मंथ वाला है इस पर राइट क्लिक करना है, रिपोर्ट कनेक्शंस पे जाना है और यहाँ पे भी वही सेम काम आपको करना है। आपको जितनी भी Pivot table यहाँ पे दे रखी है सभी पे टिक लगा देना है, सभी पे टिक लगा देना है।
ठीक है, ओके कर देना है। अब इसके लिए आपको एक काम करना होगा, ये जो टॉप प्रोडक्ट की जो Pivot table है आपको इसका नेम देखना है। ये जो टॉप प्रोडक्ट की Pivot table है इसका नेम हम देखेंगे। तो नेम देखने के लिए क्या करेंगे, Pivot table एनालाइज टैब पे जाएंगे और इसका जो नेम है वो है यहाँ पे देखिए Pivot table five, Pivot table five, ठीक है। जो हमारी टॉप प्रोडक्ट वाली टेबल थी इसका नेम है Pivot table फाइव। तो dashboard पे जाएंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, रिपोर्ट कनेक्शंस पे जाएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे सभी टेबल्स को कनेक्ट कर देंगे। बस ये Pivot table फाइव हमें छोड़ देनी है। ये Pivot table फाइव इस पे टिक नहीं लगाना है, बाकी सब पे टिक लगा दो, ठीक है, बाकी सब पे टिक लगा दो, ओके कर दो, बस काम ख़त्म। पिवट हमारा जो ये dashboard है वो रेडी है। अब देखिए कंट्रोल शिफ्ट एफ वन प्रेस किया मैंने, इसको फुल स्क्रीन पे कर लिया है तो ये आ गया है। अब यहाँ पे आप काम करके देखिए, ये देखिए हमारा जो dashboard है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है, ये देखिए, ठीक है ना। यहाँ से कोई भी एक प्रोडक्ट आप ले सकते हो, उसकी आपको यहाँ पे सेल दिखेगी, यहाँ पे पेमेंट मोड दिखेगा, टॉप प्रोडक्ट यहाँ पे आपको दिखते रहेंगे, टॉप सेलर कौन है इस प्रोडक्ट के वो दिखता रहेगा, ठीक है। यहाँ पे लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ में कैसे कैसे सेल हुई है वो आपको यहाँ पे दिखता रहेगा। तो यहाँ से आप डेज सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से प्रोडक्ट सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस तरह से एक लिस्ट भी सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से मंथ आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये देखिए अभी मैंने अप्रैल सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ में भी कोई डाटा नहीं आएगा, ना ही प्रीवियस ट्वेंटी एट डेज़ में, क्योंकि अभी सितंबर चल रहा है और ये अप्रैल तो बहुत पहले निकल चुका है। तो यहाँ पे आपको अगस्त और सितंबर में ये ट्वेंटी एट डेज़ का डाटा मिलेगा, ठीक है ना। तो ये डिपेंड करेगा कौन सा मंथ आपने सेलेक्ट कर रखा है। बाकी ये चीज़ें आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। अभी ये जो dashboard है ये प्रॉपर वर्क कर रहा है दोस्तों। डेटा में अगर आप कोई चेंज करते हो या कोई नया रिकॉर्ड ऐड करते हो तो dashboard में वो अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, किसी भी एक चार्ट पे क्लिक करना है और ऊपर पिवट चार्ट एनालाइज का टैब आपको मिल जाएगा, क्लिक करना है, रिफ्रेश का बटन यहाँ पे मिल जाएगा, ये रहा, बस क्लिक कर देना, dashboard अपडेट हो जाएगा। ये जो ट्रेनिंग फाइल है ना, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। आगे बहुत जल्दी और नए नए dashboard, मॉडर्न dashboard के वीडियो आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल दबा लेना, जिससे आपको हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।